Hey guys, welcome back to Aliya's kitchen. तो आज बनाएँगे हम लोग इडली और chutny. तो आज मैं उसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। हम लोग ले लेंगे एक गिलास उड़द दाल और उसी गिलास से हम लोग लेंगे इडली रवा तीन गिलास। उसे अच्छे से वॉश कर कर हम लोग भीगने के लिए रख देंगे तीन से चार घंटे तक। और आप लोग एक बार इडली रवे को एक बार अच्छे से वॉश करिए। वॉश करके वो पानी फेंक दीजिए, फेंक कर उसके बाद में उसे भिगाइए। अब हम दाल को अच्छे से बारीक पीस लेंगे। पीस कर उसी इडली रवे में मिक्स कर देंगे। मिक्स करके हमें उसकी कंसिस्टेंसी कितनी रखनी है वो हिसाब से हम रखेंगे और उसे ढक करके ओवरनाइट छोड़ देंगे। उसके बाद में अब हम सुबह देखेंगे ना तो हमारा इडली बैटर कुछ इस तरह हो जाएगा। हम इसके अंदर टू टीस्पून नमक डालेंगे और वन टीस्पून सोडा डालेंगे। डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी हमें कुछ इस तरह से रखनी है। तो चलो अब हम इडली स्टैंड रेडी करेंगे। उस पर हम लोग ऑयल ग्रीस कर लेंगे। सभी स्टैंड्स पर वन बाय वन हम लोग ऑयल ग्रीस कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा कर कर हम लोग बैटर भी डालेंगे। बैटर हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा ही डालना है। हमारी इडली फूल कर थोड़ी ऊपर तक आ जाएगी, तो इसीलिए ध्यान रखिए बैटर हमें ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम लोग सभी स्टैंड पर बैटर डाल दे के रेडी कर लेंगे। अब हम इडली के कुकर में ये स्टैंड रख देंगे और इसे हाफ एन आवर तक धीमी आंच पर पका लेंगे। हमारी इडली रेडी होने तक आप लोग को मेरी वीडियो अगर पसंद आई हो तो आप लोग मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए मेरे चैनल को। और कमेंट में बताइए कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी दिखी। तो यहाँ पर हमारी इडली बनकर कर रेडी भी हो गई है। अब हम इसे निकाल कर एक बॉक्स में रख लेंगे, जिसमें हम रोटी वगैरह रखते हैं ना, उसी बॉक्स में हम लोग निकाल कर रखेंगे। अब हम लोग chutny बनाना शुरू करेंगे। chutny बनाने के लिए मैंने लिया है फुले चने की दाल वन कप। तो यहाँ पर मैं तीन से चार हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया और वन टीस्पून नमक ऐड करके अच्छे से बारीक सा डाल कर इसे मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। चलिए अब हम इसका बघार लगाते हैं। उसके लिए हमें एक कढ़ाई लेनी है, उसमें ऑयल ऐड करना है। ऑयल गर्म होने के बाद हमें थोड़ा सा राई उसमें मिलाना है और थोड़ी चने की दाल, थोड़ा सा करी पत्ता डालकर हमें इसे थोड़ी देर तक पकाकर हमारा जो हम लोग मिक्सी में पेस्ट बनाए थे ना, वही पेस्ट में हमें इसे मिला देना है। तो हमारी chutny भी बनकर रेडी हो गई और हमारी इडली भी रेडी हो गई। आप लोगों को कैसी दिखी गाइस ज़रूर बताइए। तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करिए। बहुत easy बनने वाली रेसिपी है, ट्राई ज़रूर करें।